Welcome back to my channel. आज हम लोग इंग्लिश के सेंटेंस बनाना सीखेंगे फॉर प्रैक्टिस, आप लोगों की प्रैक्टिस के लिए स्टार्ट करते हैं। When you go to a new country, new country मतलब नया देश, गो मतलब जाना, व्हेन मतलब जब, यानी जब तुम नए देश में जाते हो। You must adopt yourself, yourself mean खुद, टू न्यू, न्यू मीन्स नया, मैनर्स एंड कस्टम्स यानी रीति रिवाज। तो तुम्हें स्वयं को नए रीति रिवाजों के अनुरूप ढाल लेना चाहिए। नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं विद या meanings. He is addict to smoking, यानी वे शराब पीने का आदी है। एडिक्ट मतलब आदी। आगे पढ़ते हैं। His income is not adequate, adequate मतलब पर्याप्त ना होना या पूरा ना पड़ना। टू सपोर्ट हिज फैमिली, यानी उसकी आमदनी उसके परिवार का भरण पोषण करने के लिए पर्याप्त नहीं है। एडिक्वेट यानी पर्याप्त ना होना। ही हैज़ एडमिट, एडमिट मतलब कबूल करना। हिज मिस्टेक, मिस्टेक मीन्स गलती। तो सेंटेंस क्या बनेगा? उसने अपनी गलती स्वीकार कर ली है। नेक्स्ट पढ़ते हैं। They adopted an orphan, orphan means अनाथ। As they had no children of their own, यानी ऑफ their own means खुद का, यानी उन्होंने एक अनाथ को गोद ले लिया। अडॉप्ट मतलब गोद लेना, क्योंकि उनके अपने बच्चे नहीं थे। Had no children of their own, यानी उनके अपने बच्चे नहीं थे। नेक्स्ट पढ़ते हैं। The baby adores being tickled, यानी बच्चे को गुदगुदी करवाना बहुत अच्छा लगता है। टिकल्ड मतलब गुदगुदी। आगे बढ़ते हैं। A boy of eighty or more is an adult, यानी अट्ठारह वर्ष या उससे अधिक का लड़का वयस्क होता है। मोर मतलब ज़्यादा, एडल्ट मतलब वयस्क। आगे बढ़ते हैं। The meeting was adjourned for a week, यानी सभा एक सप्ताह के लिए स्थगित कर दी गई, यानी उसे रोक दिया गया। एडजर्न्ड। आगे बढ़ते हैं। We were lost in the admiration of the beauty of the scene. Scene मतलब दृश्य, लॉस्ट मतलब खोना, ब्यूटी मतलब सुंदरता, वी मतलब हम, एडमिरेशन मतलब तारीफ करना। तो सेंटेंस क्या बनेगा? हम दृश्य के सौंदर्य की प्रशंसा में खो गए, यानी उसकी तारीफ में, मीन्स प्रशंसा, सौंदर्य मीन्स ब्यूटी, दृश्य मीन्स सीन, वी मतलब हम। आगे बढ़ते हैं।
The officer give an adverse report. Give मतलब देना, यानी अफसर ने विपरीत यानी खराब रिपोर्ट दी। एडवर्स मतलब खराब यानी उल्टा। आगे पढ़ते हैं। Every mother has affection for her children, यानी एवरी यानी हर एक माँ के हृदय में अपने बच्चों के प्रति स्नेह होता है यानी प्यार होता है, जिसे हम अफेक्शन कहते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं। The trees afford a pleasant shade. Shade मतलब छाया, ट्रीज मतलब पेड़। तो बोला गया है कि वृक्ष सुख सुखद छाया प्रदान करते हैं। प्लीजेंट मतलब सुख। नेक्स्ट पढ़ते हैं। Let us begin life afresh. Life मतलब जीवन, बिगिन मतलब शुरुआत करना, यानी हमें नए सिरे से जीवन आरंभ करना चाहिए, मीन्स शुरू करना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। We should not neglect our aged parents. Should मतलब चाहिए, जब हम एडवाइस के लिए यूज़ करते हैं। नॉट मतलब नहीं, वी मतलब हम, यानी हमें अपने बूढ़े माँ बाप की अवहेलना नहीं करनी चाहिए, यानी डिसरिस्पेक्ट। एजिड मतलब बूढ़ा। नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं विद their meaning. आगे बोला है he was a good walker and soon got ahead of others. Good मतलब अच्छा, वॉज का यूज़ हम था, थे, थी के लिए करते हैं। सून मतलब जल्द ही, तो वे तेज चलने वाला था। He was a good walker and यानी और शीघ्र ही औरों से आगे निकल गया। Soon got ahead of others मतलब दूसरे, शीघ्र मतलब जल्द ही। नेक्स्ट सेंटेंस पढ़ते हैं। आप लोगों को मीनिंग इनके याद रखने हैं ताकि आप लोग भी अपनी डेली रूटीन लाइफ में इसे यूज़ कर पाएँ और इंग्लिश बोल पाएँ। नेक्स्ट पढ़ते हैं। What is your aim in life. In मतलब में, लाइफ मतलब जीवन, एम मतलब टारगेट, योर मतलब तुम्हारा, व्हाट मतलब क्या। तो सेंटेंस क्या बनेगा? जीवन में तुम्हारा लक्ष्य क्या है। नेक्स्ट पढ़ते हैं। Their face were alight with happiness. Face मतलब चेहरे, हैप्पीनेस मतलब प्रसन्नता यानी खुशी, विद मतलब के साथ। तो सेंटेंस क्या बनेगा? उनके चेहरे प्रसन्नता से दमक रहे थे यानी खुशी से दमक रहे थे। दमक मीन्स अलाइट यानी चमकना। नेक्स्ट पढ़ते हैं। The bird alighted on the branch of the tree. Bird मतलब पक्षी, ब्रांच मतलब शाखा। तो सेंटेंस क्या बनेगा? पक्षी वृक्ष की शाखा पर उतरा। अलाइटेड मतलब उतरना। ये छोटे छोटे वर्ड मीनिंग्स आप लोगों को याद रखने हैं आप लोगों की अंडरस्टैंडिंग के लिए। Moving to the next, the sister are very much alike. Much मतलब बहुत ज़्यादा, यानी दोनों बहनें बहुत कुछ एक जैसी हैं। बहुत कुछ एक जैसी को इंग्लिश में क्या कहेंगे? आर वेरी मच अलाइक। याद रखना है आप लोगों को। आगे बढ़ते हैं। आगे बोला है you would not like to be buried alive. तो इसका सेंटेंस क्या बनेगा? तुम जीते जी यानी अलाइव, जीते जी ही दफन नहीं होना चाहोगे। नहीं होना चाहोगे means you would not like. आगे बढ़ते हैं। This key alone will open the door, यानी दरवाज़ा केवल इसी चाबी से खुलेगा। की मीन्स चाबी, अलोन मतलब अकेला। नेक्स्ट पढ़ते हैं। There are trees along the road, यानी सेंटेंस क्या होगा कि सड़क के साथ साथ पेड़ खड़े हैं। अलोंग मीन्स के साथ साथ। नेक्स्ट पढ़ते हैं। I do not altogether agree with you. Agree means agree means सहमत होना, यानी मैं तुमसे पूरी तरह सहमत नहीं हूँ। नहीं हूँ के लिए क्या इस्तेमाल करेंगे? I do not altogether agree with you. Next sentence पढ़ते हैं। Last sentence, the sun always rise in the east, यानी जो सूर्य है वो सदैव पूर्व दिशा में निकलता है। राइज मतलब निकलना, यानी राइज इन द ईस्ट, पूर्व दिशा में निकलता है। तो यहाँ से डेली यूजेस सेंटेंस आप लोगों की प्रैक्टिस के लिए होते हैं कंप्लीट। Thanks for watching.